इस कहानी का नाम है वक्त बदलता है। मधु की शादी एक अमीर संयुक्त परिवार में हुई थी। वह घर की छोटी बहू थी। उसके ससुर प्रदीप जी का होलसेल कपड़ों का बहुत बड़ा व्यापार था। उससे बड़ी दो जेठानियां और थी, पर दोनों ही अमीर घराने की थी जो बहुत दान दहेज लेकर आई थी। उसके पति घर में सबसे छोटे थे और पैदाइशी लकवाग्रस्त थे। इस कारण प्रदीप जी ने मधु के पिता, जो उनकी दुकान में मुनीम थे, उनकी तीन बेटियां थीं। उन्होंने अपनी बड़ी बेटी की शादी में उनसे कर्ज लिया था, जो वह चुका नहीं पा रहे थे। इस कारण उनकी इस मजबूरी का फ़ायदा उठाकर उनकी दूसरी बेटी मधु से अपने अपाहिज बेटे सचिन की शादी करवा दी थी। उसकी दोनों जेठानियां हमेशा उससे अकड़ कर रहती थी। दोनों ही उससे नौकरानियों जैसा व्यवहार करती थी। मधु एक अच्छे दिल की सुसंस्कारी और बहुत पढ़ी लिखी लड़की थी। उसने अपने पति सचिन को कभी महसूस नहीं होने दिया कि वह अपाहिज है। वह घर में सभी का ध्यान रखती थी। इस कारण उसके सास ससुर भी धीरे धीरे उससे अच्छा व्यवहार करने लगे थे। वक्त गुजरता गया। वह एक बेटी रिया की माँ बन गई। दोनों जेठानियों को दो दो लड़के थे। इस कारण उन दोनों का घमंड और बढ़ गया था। मधु अपनी बेटी को खुद पढ़ाती थी और उससे कहती कि मेरी रानी बेटी एक दिन अपनी माँ का सपना पूरा करेगी, क्योंकि वह शुरू से ही आईएएस बनना चाहती थी। पर जल्दी शादी हो जाने के कारण वह अपना ख्वाब पूरा नहीं कर पाई थी। उसकी बेटी भी पढ़ने में बहुत अच्छी थी। वह हर क्लास में अव्वल आती थी। इस कारण उसको हर साल स्कॉलरशिप भी मिलती थी। दोनों जेठानियों के लड़के लाड प्यार में बिगड़ गए थे। वह बहुत मुश्किल से जैसे तैसे पास होते और अपनी कॉलेज की पढ़ाई भी पूरी नहीं कर सके थे। यह देखकर अब मधु की दोनों जेठानियों की अकड़ और गुरूर दोनों टूट गए थे। उनकी जो गर्दन हमेशा ऐंठी रहती थी, वह अब झुकने लगी थी। अपने बेटों की असफलता के कारण उनके पति और ससुर भी अब उनको डांटते रहते और मधु की अच्छी परवरिश के लिए उनको बोलते रहते थे। यह देखकर वह दोनों अब मधु से जलने लगी थी। रिया ने कॉलेज की पढ़ाई हो जाने के बाद उसने आईएएस की तैयारी शुरू कर दी थी। सचिन और मधु दोनों उसका हर वक्त ध्यान रखते थे। प्रतियोगी परीक्षाएं खत्म हो गई थी। अब बस रिजल्ट आने वाला था। मधु रोज भगवान से प्रार्थना करती। रिया कहती, माँ चिंता मत करो, तुम्हारी बेटी अव्वल आएगी। और ऐसा ही हुआ। जब रिजल्ट आया तो रिया ने ऑल इंडिया रैंक 16 प्राप्त किया था। आज सुबह से उनके घर पर पेपर वालों और मीडिया वालों की भीड़ थी। सभी लोग उसका इंटरव्यू ले रहे थे।
प्रदीप ने रिया की सफलता पर एक बहुत बड़ी पार्टी रखी थी। चूँकि उनकी इकलौते परिवार की एकमात्र बेटी ने आज दुनिया में उनके और उनके परिवार के नाम को जो रोशन किया था। तो ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में बताइए और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट को भी चेक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।